हम लोग सीखेंगे आज के क्लास में इंटरनेट से related how to create your Google account and how to create your IRCTC account, how to book your ticket. ठीक है, किस तरह से आईडी वाईडी हम लोग बनाते हैं उसका, और आईडी बनाने के बाद उसको आईआरसीटीसी से किस तरह से यूटिलाइज़ करते हैं। तो उसके लिए फर्स्ट हम लोग को सबसे पहला काम है गूगल को क्रोम को यहाँ से स्टार्ट कर लेंगे, और गूगल क्रोम को स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे जाके हम लोग को टाइप करना है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है world wide web. W W W का full form world wide web. उसके बाद यहाँ पे टाइप करेंगे जी मेल, जी मेल डॉट कॉम। ठीक है, जी मेल डॉट कॉम में जाएंगे। जी मेल डॉट कॉम में जाकर यहाँ से फर्स्ट हम लोग को क्या करना है, फर्स्ट हम लोग को एक नया आईडी बनाना है। ठीक है, न्यू आईडी बनाना है, उसके लिए यूज़ एंड क्रिएट करेंगे। यूज़ एंड क्रिएट करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे जिसका आईडी बना के यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे फॉर my self. यहाँ पे फर्स्ट नेम में हमने सपोज दिया यूनिक और लास्ट नेम में दिया कॉम्प। उसके बाद यहाँ से करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे जो भी डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो भी होगा वो यहाँ पे हम लोग इनपुट कर सकते हैं। जेंडर में यहाँ पे मेल दे दिया, यहाँ पे नेक्स्ट किया। उसके बाद यहाँ पे यूनिक कॉम्प एक्सेल आ गया। ठीक है, यहाँ पे इसको सिलेक्शन किया और यहाँ से किया नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद अब यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है। ठीक है, तो पासवर्ड में हम लोग जो चाहें यहाँ पे पासवर्ड अपना दे सकते हैं। पासवर्ड जो होता है वो प्राइवेसी होता है या किसी को दिखाने का चीज़ नहीं है। ये नहीं कि अनाउंसमेंट कर रहे हैं हम ये पासवर्ड डाल रहे हैं, आईडी के साथ साथ पासवर्ड भी बता दे रहे हैं, तो पता चला तुम्हारा आईडी का कोई मिसयूज़ करेगा। इसलिए आईडी और पासवर्ड दोनों प्रोटेक्ट होता है, वो तुमको सिर्फ पता होना चाहिए। ठीक है, आईडी आप किसी को बता सकती हो, अगर आईडी किसी ऑफिशियल प्लेस में आपको मेल आईडी वगैरह शेयर करना है तो आप शेयर कर सकते हो, लेकिन पासवर्ड कभी किसी से शेयर नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे जो भी हम लोग पासवर्ड देंगे वो हम लोग अपने माइंड में रखेंगे। ठीक है ना।
जो भी हम लोग पासवर्ड दे दिया यहाँ पे वो याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट करेंगे और अब यहाँ पे हम लोग को मांग रहा है मोबाइल नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर हम लोग को इनपुट करना पड़ेगा, ऐसा मोबाइल नंबर जिससे वो कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर हम लोग एक इनपुट कर देंगे। अब यहाँ पे एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, जो कोड आएगा वो कोड को यहाँ पे हम लोग इनपुट कर देंगे, ठीक है। वो जिस जो मोबाइल नंबर आपने डाला है वो मोबाइल नंबर का कोड आपके मोबाइल में आ जाएगा, तो वो कोड आप यहाँ पे अपना इनपुट कर लो। उसके बाद फिर नेक्स्ट कर लेना है और नेक्स्ट करने के बाद इसको यहाँ पे इस पोर्शन में हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे स्किप कर लो। स्किप करने के बाद फिर नेक्स्ट करो, फिर नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे यस I am इन करो और फिर से नेक्स्ट करो। और अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है I agree. जाहिर है जब आपने निकाह किया है, हाँ, बारात ले गए, सब कुछ कर दिए, उसके बाद आप क्या बोलिएगा वहाँ पे, कबूली बोलिएगा ना, तो I agree बोलना है यहाँ पे। इतना सारा निकाहनामा पढ़ना नहीं है हम लोग को, ठीक है। बस यहाँ से I agree कर देंगे। ये टर्म्स एंड कंडीशन है, वो पढ़ सकते हो आप टर्म्स एंड कंडीशन को। उसके बाद यहाँ पे I agree कर देंगे। I agree करने के बाद ये हमारा आईडी जो है ये क्रिएट हो जाएगा। आईडी क्रिएट करने के बाद अब इसमें कुछ इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होता है। जैसे सपोज़ आप किसी और बंदे को अगर आप मेल करना चाहते हो तो मेल करने के लिए क्या होता है, मेल करने के लिए यहाँ पे कंपोज होता है। कंपोज में यहाँ पे क्लिक करेंगे। कंपोज में जैसे ही क्लिक करते हैं टू, आप जिसको मेल करना चाहते हो, जिस बंदे को मेल करना तो उसका मेल आईडी यहाँ पे आप टाइप कर लो। सपोज़ हम लोग यहाँ पे मेल आईडी करना चाह रहे हैं, आईडी जिस सपोज़ कोई एक आईडी लेते हैं यहाँ पे, लेने के बाद यहाँ पे at the rate gmail dot com पूरा दे दीजिए, पूरा देना पड़ेगा। और यहाँ पे जिस टॉपिक पे हम लोग, जिस मैटर पे हम लोग बात करना चाहते हैं या लेटर देना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे टाइप कर दिया प्रोफेशनल लेटर, और फिर यहाँ पे हाई हेलो मद्दोवा जो देना है। देने के बाद अगर कुछ अटैचमेंट करके भेजना है, जैसे कभी बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग जिसको मेल कर रहे हैं उसको अपना सीवी भेजना है या फ़ोटो भेजना है, कुछ भी भेजना है, तो यहाँ से हम लोग अटैचमेंट पे क्लिक करेंगे और अटैचमेंट पे क्लिक करने के बाद जो भी फ़ोटो या वीडियोस कुछ भी भेजना है वो हम लोग यहाँ से सिलेक्शन कर लेंगे। सिलेक्शन करने के बाद यहाँ से सीधे ओपन करेंगे और जैसे ही अटैच्ड हो जाएगा तो यहाँ पे हम लोग को सिग्नल आ जाएगा, ब्लू कलर का हो जाएगा ये, ठीक है। और अब यहाँ से सेंड कर देंगे, ठीक है। अब कैसे कंफर्म होगा जो मेल हमने किया वो सेंड हुआ या नहीं हुआ, तो उसके लिए हम लोग सेंट मेल में जाएंगे। सेंट में जैसे ही जाते हैं ना तो यहाँ पे हम लोग को ये शो कर देता है कि मेल हम लोग का सेंड हो गया। क्या हमने सेंड किया वो भी हम लोग यहाँ से देख सकेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो हम लोग को प्रीव्यू में दिखा देगा कि ये हमने सेंड किया है, ठीक है। तो ये था हमारे मेल सेंड करने का प्रोसेस। अगर अब हम लोग और इसमें कुछ करना चाहें, जैसे सपोज़ बहुत बार ऐसा होता है कि गूगल का सेटिंग, क्या सेटिंग करना चाहते हैं, जैसे सपोज़ आपको अपने पासवर्ड को बदलना है या भी और भी बहुत सारा चीज़ यहाँ पे होता है, ठीक है। जैसे सपोज़ अपने पासवर्ड को आप बदलना चाहते हो तो अपने पासवर्ड को बदलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ से यहाँ पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद तो अभी ये सिक्योरिटी या पासवर्ड वगैरह कुछ चेंज करना होगा, तो हम लोग को कहाँ जाना है उसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद फर्स्ट जो स्टार्टिंग में यहाँ पे शो कर रहा है अकाउंट बोलकर, यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो दिख रहा है ये देखो, यहाँ से हम लोग फ़ोटो चेंज कर सकते हैं। अपने मेल आईडी का कोई दूसरा फ़ोटो लगाना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से ऐड प्रोफाइल पिक्चर में क्लिक करना होगा। ऐड प्रोफाइल पिक्चर में क्लिक करते ही यहाँ पे बहुत सारा प्रोफाइल पिक्चर आ रहा है। प्लस अगर आप इसमें से कुछ सिलेक्शन करना है तो आप कर सकते हो। अगर इसमें से सिलेक्शन नहीं करना है, कंप्यूटर से लेना है तो फ्रॉम कंप्यूटर में जाएंगे, फ्रॉम कंप्यूटर में जाएंगे, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर में क्लिक करेंगे। अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर में क्लिक करने के बाद यहाँ से जो भी फ़ोटोग्राफ्स हमको लगाना है वो फ़ोटोग्राफ्स हम लोग यहाँ से लेके इसको ओपन कर देंगे, वो अब यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। तो अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सेव प्रोफाइल पिक्चर्स यहाँ पे सेव कर दिया, ये प्रोफाइल पिक्चर हम लोग का सेट हो गया। ओके, अब यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, प्रोफाइल पिक्चर जब सेट हो जाएगा तो इसको यहाँ से हटा देंगे, क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद ये प्रोफाइल पिक्चर आ गया। अब अगर हम लोग कोई पासवर्ड वगैरह चेंज करना है तो यहाँ से हम लोग सिक्योरिटी में जाएंगे और सिक्योरिटी में जाने के बाद यहाँ पे हम लोग को सबसे बॉटम लाइन में यहाँ पे इस पोर्शन में हम लोग को दिखेगा ये देखो पासवर्ड, अब यहाँ पे बोल रहा है लास्ट चेंज 525, मतलब 525 में पासवर्ड चेंज हुआ था, बता रहा है, इन्फॉर्म कर रहा है। फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करके अगर हम लोग पासवर्ड चेंज करना हो तो पासवर्ड हम लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल अभी हमको पासवर्ड चेंज करना नहीं है। जस्ट हमें ये इन्फॉर्म करना था कि पासवर्ड कहाँ से जाके चेंज होगा। तो हम लोग यहाँ से बैक कर लेते हैं। और अब हम लोग यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक जो हम लोग देखने वाले हैं वो इम्पोर्टेंट टॉपिक, तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट क्या करेंगे, ये वाला पेज में क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग को देखो दिखेगा बहुत सारा गूगल का इतना सारा आइटम है। तो इतना सारा आइटम एक ही क्लास में सीखना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। जैसे गूगल ड्राइव है, गूगल फ़ोटो है, गूगल फ़ोटो तो हम लोग जानते हैं जिसमें हम लोग फ़ोटो वगैरह सेव करते हैं। यूट्यूब भी है, वो गूगल से रिलेटेड होता है, मेल भी गूगल से रिलेटेड है, ये सब हम लोग जानते हैं। चैट करना भी पता है, गूगल कैलेंडर भी जानते हैं, गूगल कॉन्टैक्ट भी जानते हैं, क्योंकि आज के डेट में जो भी मोबाइल में आप लॉगिन करते हो उसमें आपका प्ले स्टोर को यूज़ करने के लिए गूगल से पहले लॉगिन करना पड़ता है, और लॉगिन करते ही वो कॉन्टैक्ट जो भी आप फाइल मतलब कॉन्टैक्ट को सेव करते हो, फ़ोन नंबर को, तो सेव करते वक्त हम लोग को यहाँ वहाँ पे ऑप्शन देता है, फ़ोन में करना है कि सिम में करना है कि गूगल में करना है। तो गूगल में करने से सेफ रहता है, बहुत सारा हम लोग ऐड कर सकते हैं, मैप भी है। लेकिन हम लोग को मेनली इसमें करना क्या है, इसमें हम लोग को मोर फ्रॉम गूगल में क्लिक करना है। मोर फ्रॉम गूगल में जैसे ही क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे बहुत सारा और भी हम लोग को शो करेगा, ठीक है। गूगल मीट है, गूगल प्रोडक्ट है, ये देखो गूगल प्रोडक्ट आ गया। अब इस गूगल प्रोडक्ट से हमें जाना कहाँ है, हम लोग को यहाँ से जाना है GOOGLE FORM में। तो यहाँ से फॉर्म पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे गो फ्रॉम फॉर्म और यहाँ पे ऐड ब्लैंक, एक नया ब्लैंक पेज पहले हम लोग रेडी करेंगे। ऐड ब्लैंक में हम लोग जैसे ही क्लिक किया, ये देखो अब फ्रॉम डिस्क्रिप्शन मतलब किस टॉपिक पे तुम बना रही हो वो फॉर्म यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे अनटाइटल्ड जो है, अनटाइटल्ड में यहाँ पे क्या करेंगे, unique unique computer form, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में देना है आपको। अब इस फॉर्म को यहाँ पे रेडी करने के लिए हम लोग को यहाँ पे ऑप्शन देता है, जैसे अनटाइटल्ड क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है तुम्हारा वो पैराग्राफ में करना है या मल्टी एमसीक्यू जिसको बोलते हैं, multi choice question, check box option, drop down, file upload, तुमको यहाँ पे क्या रखना है, multiple choice grid, date and time, जो रखना है यहाँ से तुम रख सकती हो। लेकिन फ़िलहाल हम लोग को क्या रखना है, हम लोग को पैराग्राफ रखना पड़ेगा। पैराग्राफ किस लिए, क्योंकि यहाँ पे आ, हम लोग को यहाँ पे सपोज दे दिया, यहाँ पे इसको इरेज किया, इरेज करके यहाँ पे सबसे पहले दे दिया कैंडिडेट नेम, कैंडिडेट या स्टूडेंट नेम दे सकते हैं, स्टूडेंट नेम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे स्टूडेंट नेम अपना जो भी है वो इनपुट अपना कर सकता है। उसके बाद फिर यहाँ पे और क्या करना है, यहाँ पे हम लोग डुप्लीकेट कर दिया। डुप्लीकेट करने के बाद अब यहाँ पे स्टूडेंट नेम की जगह पर यहाँ पे दे देंगे फादर्स नेम। फिर उसको भी यहाँ पे अगर बोल्ड बोल्ड करना है तो यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, और कुछ अटैच करना है तो इंसर्ट लिंक बना सकते हैं, ये भी हो गया। उसके बाद फिर से यहाँ पे डुप्लीकेट करेंगे, डुप्लीकेट करने के बाद अब यहाँ पे दे देंगे एड्रेस, ठीक है, एड्रेस भी हो गया। इस तरह से हम फॉर्म का मतलब क्या, वो पूरा पूरा फॉर्म एक रेडी हो जाएगा, ठीक है। और अब यहाँ पे ऐड यहाँ पे करने के बाद हम लोग अब यहाँ पे हम लोग लेना चाहते हैं मल्टी चॉइस, मल्टी चॉइस या चेक बॉक्स। चेक बॉक्स जब आएगा ऑप्शन, चेक बॉक्स में जैसे ऑप्शन वन, ठीक है, ऑप्शन वन में यहाँ पे पहले क्वेश्चन में दे दिए क्या, जेंडर। जेंडर देने के बाद यहाँ पे दिया मेल और यहाँ पे दे दिया अदर ऑप्शन में फीमेल, ऑटोमेटिकली ले लिया, ठीक है। उसके बाद ये भी हो गया, फिर से यहाँ पे ऐड ऑन करो और एक्स्ट्रा ऐड ऑन करने के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में दे दिया जैसे सपोज डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, date of birth. Date of birth देने के बाद अब डेट ऑफ बर्थ जो है वो ऑलवेज डेट एंड टाइम में होता है, डेट में होता है, तो यहाँ से हम लोग डेट को चूज़ कर लेंगे। डेट जैसे ही चूज़ करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे डेट का ऑप्शन आ जाएगा। फिर से ऐड करो और क्या होगा उसके बाद नेक्स्ट जैसे हम लोग दे दिया एडुकेशन, एडुकेशन क्वालिफिकेशन, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पे तुम ये कर सकती हो, आ, चेक बॉक्स बना सकती हो, ठीक है। चेक बॉक्स बना दी, जैसे चेक बॉक्स बनाने के बाद यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पे अलग-अलग दे दिया, जैसे यहाँ पे दे दिया आ, ten less than ten, class ten से नीचे है या कोई, और यहाँ पे टेन या चाहो तो ऐसे न्यूमरिक में दे सकती हो, क्लास टेन से बिलो है, या कोई मान लो क्लास ट्वेल्व में है, टेन में है या ट्वेल्व में है या पोस्ट, तो यहाँ पे इस तरह से सबका मेंशन कर दिया, ठीक है। मेंशन करने के बाद अब लास्ट में हम लोग एक अटैचमेंट का ऑप्शन रखेंगे। अगर वो अपना चाहे तो कुछ अटैचमेंट कर सकता है, जैसे सिग्नेचर है या फिर मीन्स फ़ोटो है, ये सब अटैचमेंट करने के लिए चाहिए ना, तो अटैचमेंट करने का यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ फाइल अपलोड। फाइल अपलोड जो दिया हुआ है, यहाँ से कंटिन्यू करेंगे, यहाँ पे देखो स्पेसिफाई आ गया ऑप्शन। यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि जो, जो भी वो अपलोड करेगा बंदा या स्टूडेंट कोई भी है जो भी अपलोड करेगा, यहाँ पे लिख देते हैं फ़ोटो अपलोड, ठीक है। फ़ोटो जो अपलोड करेगा वो फ़ोटो का कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है। मैक्सिमम नंबर ऑफ फाइल्स, एक ही फाइल वो अटैच कर सकता है या दो कर दो यहाँ से, या एक है उसका डायरेक्ट पाँच दिया हुआ, एक ही रखो यहाँ पे। और मिनिमम उसका जो मैक्सिमम जो उसका साइज़ होगा वो टेन एम बी में हो, टेन एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब अटैचमेंट जो होगा फ़ोटो का वो छोटा फ़ोटो चाहिए, ज़्यादा हेवी फ़ोटो नहीं। ये नहीं कि वो अपना शादी का एल्बम डाल दे पूरा, ठीक है। स्टूडेंट को नॉर्मली अपना एक छोटा सा पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगाना है, इसके लिए एटलीस्ट यहाँ पे टेन एम बी होना चाहिए। हो गया, फिर से यहाँ पे प्लस करो, ये तो हो गया फ़ोटो के लिए। और एक यहाँ पे हम लोग फिर यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करके अपलोड में क्लिक करेंगे। अपलोड में क्लिक करने के बाद फाइल अपलोड में यहाँ पे टाइप कर देंगे सिग्नेचर, यहाँ पे लिख दो एप्लीकेंट साइन, ठीक है, एप्लीकेंट साइन, ये भी उसी तरीके से उसी तरह से टर्म्स एंड कंडीशन इसमें भी रहेगा, ठीक है। इतना कुछ करने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, ये सारा देख लो, ऊपर से नीचे तक पूरा देख लो। सबसे ऊपर में आपका स्टूडेंट नेम हो गया, फादर नेम हो गया, एड्रेस हो गया, जेंडर हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गया, photo upload and applicant sign. ये सारा कुछ करने के बाद अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, व्यू, यहाँ से जाके हम लोग इसको प्रीव्यू में देख सकते हैं, प्रीव्यू में किस तरह से आएगा। ये देखो, ये हम लोग का प्रीव्यू रेडी हो गया। ओके, अभी कोई बंदा अगर चाहे तो हम मेरे फॉर्म को यानी इंस्टीट्यूट के फॉर्म को यहाँ से ओपन करके वो सारा फॉर्म को फिलअप कर सकता है। ये देखो यहाँ पे अपलोड का साइन आ गया, यहाँ पे भी अपलोड का साइन आ गया। करने के बाद यहाँ पे जैसे ही वो सबमिट करेगा ऑटोमेटिकली वो मेरे पास शो कर देगा वो उसका सारा डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। तो ये था हम लोग का GOOGLE FORM को रेडी करने का प्रोसेस। इसमें और भी नेक्स्ट पार्ट में हम लोग और भी बहुत सारा प्रोसेस सीखेंगे, ठीक है। मतलब अभी हम लोग यहाँ पे ये सीखे कि गूगल का फॉर्म किस तरह से हम लोग रेडी कर सकते हैं और उसको किस तरह से प्रीव्यू करके हम लोग देख सकते हैं। अब अगर इसको चाहें तो हम लोग यहाँ से सेंड कर देंगे। सेंड करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है टू किसको सेंड करना है, चाहे तो किसी को हम लोग सेंड भी कर सकते हैं ये वाला, ठीक है। और यहाँ पे सारा कुछ मेंशन किया हुआ है, ठीक है, इनवाइट करने के लिए, सेंड करने के लिए यहाँ पे ये GOOGLE FORM हम लोग सेंड कर सकते हैं। सपोज़ यहाँ पे हम लोग GOOGLE FORM को सेंड कर दिया अपने पार्टनर को, ठीक है। देखो उनका नेम आ गया। अब यहाँ पे यूनिक GOOGLE FORM हम लोग सेंड कर देते हैं। ये फॉर्म जो है सेंड हो गया उनके पास, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अब यहाँ से इसको सारा को एटलीस्ट ओवरऑल क्लोज कर लेंगे। इसमें और भी बहुत सारा असिस्टेंट है जिसको गूगल असिस्टेंट बोलते हैं। इसमें बहुत सारा चीज़ है जो हम लोग अभी सीखना बाकी है, तो हम लोग इसके बाद वाले क्लास में नेक्स्ट दूसरा टॉपिक सीखेंगे। तो आज का टॉपिक था फॉर्म, यानी GOOGLE FORM किस तरह से हम लोग रेडी करेंगे। तो that's all, have a nice day, see you soon, bye bye.